Hello and welcome everyone, welcome to agriculture Adda247। तो आज हम बात करने वाले हैं rice milling के बारे में, ठीक है। तो केयरफुली ये लेक्चर आपको सुनना है, ठीक है। ये छोटा सा वीडियो होगा, ज़्यादा बड़ा नहीं होगा, ठीक है, ज़्यादा समय नहीं लेंगे आपका। आपका rice milling क्या होती है सारी चीज़ें हम आपको समझाएंगे। और थोड़ी सी इसमें कंफ्यूजन भी रहती है कि सर हलिंग और मिलिंग में क्या डिफरेंस है, ठीक है। इसको हम आज क्लियर करेंगे, तो इस लेक्चर को ध्यान से सुनना है। इससे कभी-कभी आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और हमसे गलती हो जाती है, ठीक है। तो देखिए rice milling, मिलिंग का मतलब है, ये मिलिंग जो वर्ड है ये रिलेटेड है rice mill से। Rice mill में जो भी प्रोसेस की जाती है, रा जो भी रफ रा, rice होता है उसके उसमें जो भी हम प्रोसेस करते हैं या जिस फॉर्म में कंज्यूम करने के लिए हम उसको कन्वर्ट करते हैं rice mill में, वो सभी प्रोसेस इसमें आएंगे किसके अंतर्गत, मिलिंग के अंतर्गत, ठीक है। तो हम समझते हैं एक एक चीज कि rice milling के अंतर्गत क्या क्या आता है। तो देखो सिंपल है, डेफिनेशन में क्या दिया है, rice milling का मतलब है the process wherein rough rice grain is transformed into a form suitable for human consumption, ठीक है। जिस फॉर्म में ह्यूमन rice को कंज्यूम करता है, रफ rice को उसी फॉर्म में कन्वर्ट करना क्या कहलाता है, मिलिंग। और जो मिलिंग है ये कहां पर की जाती है, rice mill में की जाती है, ठीक है। इसमें बहुत सारी जो प्रोसेस हैं वो इन्वॉल्व होती हैं। मिलिंग से क्या होता है, rice की जो क्वालिटी है ये इंप्रूव होती है, न्यूट्रिशनल वैल्यू बढ़ जाती है, ठीक है। और हम कोशिश ये करते हैं कि rice जो है वो बहुत कम से कम ब्रोक हो या कम से कम टुकड़ों में बटे या ब्रेक हो, ठीक है। तो चलिए हम एक एक करके इसमें देखते हैं। तो देखिए मिलिंग के मेथड कौन कौन से हैं, तो देखिए तीन मेथड हैं मिलिंग के। एक है hand pounding, दूसरा है ट्रेडिशनल मिलिंग और तीसरा है मॉडर्न मिलिंग। कॉमर्शियल पर्पज से हम मॉडर्न मिलिंग करते हैं। hand pounding और ट्रेडिशनल मिलिंग जो है वो अब नहीं की जाती है और ना ही hand pounding की जाती है। hand pounding क्या है, देखो जैसे कुछ फार्मर आपको दिख रहे होंगे, hand pounding में क्या है, हम रफ rice को या पैडी rice को कूटते हैं और उसके ऊपर का husk हटाते हैं, तो ये सिंपली क्या कहलाता है, hand pounding कहलाता है। ये आपको दिख रहा होगा। इस तरह से हम क्या करते हैं, husk को रिमूव करते हैं। इससे देखो नुकसान ये है, ये जो है hand pounding या ट्रेडिशनल मेथड में आएगा, इसमें नुकसान पता क्या है कि rice ब्रोक ज्यादा होता है, टूटता ज्यादा है, तो छोटे छोटे पीसेस में rice कन्वर्ट हो जाता है, जिससे क्या होता है इसकी मार्केट वैल्यू जो है वो बहुत कम हो जाती है और प्राइस हमें जिस तरह का मिलना चाहिए rice का वो नहीं मिलता है, ठीक है। और ये जो है ये <coughs> ये भी किसके अंतर्गत आएगा, ये भी ट्रेडिशनल मेथड के अंतर्गत आएगा। अब हम बात करते हैं मॉडर्न rice milling प्रोसेस की, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसमें कुछ प्रैक्टिस की जाती है जिसमें आपके आ जाएंगे, देखो जिसमें आपके आ जाएंगे जैसे पैडी rice है, पैडी का मतलब है जब husk के साथ rice होता है उसको बोलते हैं पैडी rice. बात समझ आ रही है, ठीक। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, प्री क्लीनिंग करते हैं। प्री क्लीनिंग में क्या होगा, स्टोन्स, मेटल्स वाला पार्ट है या क्रॉप रेजिड्यू वाला पार्ट है, ये हम क्या करते हैं, क्लीन कर लेते हैं पहले। फिर इसके बाद की क्या की जाती है, डीस्टोनिंग। डीस्टोनिंग क्या होता है, उसमें जो कंकड़ पत्थर स्टोन्स हैं, डस्ट पार्टिकल्स हैं, इनको हम रिमूव कर देते हैं, ठीक। इसके बाद हम क्या करते हैं, पर बॉइलिंग करते हैं। क्या करते हैं, पर बॉइलिंग क्या है, एक हाइड्रोथर्मल ट्रीटमेंट है, है ना। पानी में डाल के rice को स्टीम करते हैं, पानी में निकाल डालेंगे, कुछ समय तक पानी में रखेंगे उसको, फिर निकालने के बाद स्टीम करेंगे, जिससे क्या होता है, husk लूज हो जाता है और जितना भी स्टार्च अपर सरफेस पे ग्रेन पे पाया जाता है वो सारा लीच होके लोअर में आ जाता है, लोअर पार्ट में, जिससे न्यूट्रिशनल वैल्यू बढ़ जाती है और ब्रोकेज कम हो जाता है, ठीक। इसके बाद हम डी हस्किंग कर लेते हैं, पर बॉइलिंग के बाद डी हस्किंग कर लेंगे, देन मिलिंग करते हैं, then separation, whitening, colour sorting and length grading, इसके बाद पैचिंग, पैकेजिंग करके डिस्पैच कर देते हैं या ट्रांसपोर्ट कर देते हैं। तो ये जो है, ये सारा जो है मिलिंग से रिलेटेड है, ठीक है, rice या प्रोसेसिंग से रिलेटेड है, आप ऐसे कह सकते हो। हाँ, बात समझ में आ रही है। चलिए तो हम एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। जैसे प्री क्लीनिंग क्या है, तो प्री क्लीनिंग किसके द्वारा की जाती है, ये बात आपको पता होनी चाहिए। तो प्री क्लीनिंग सीव सेपरेटर और मैग्नेटिक सेपरेटर या बिनोअर के द्वारा की जाती है। तो ये तो पता ही होंगे आपको बिनोअर क्या होता है, बिनोइंग, है ना। इसमें करते क्या है प्री क्लीनिंग में, removal, removing all impurities and unfilled grain from paddy. तो जो भी इंप्योरिटी होती है पैडी में और अनफिल्ड ग्रेन होते हैं, जिसमें अनफिल्ड, जिसमें सिर्फ देखा होगा husk husk आपको बाहर से दिखाई देता है, अंदर से कुछ नहीं होता, खाली होते हैं, ब्लैंक होते हैं, तो उन सभी को रिमूव करना, ठीक है, बात समझ आ रही है, है ना। तो इसमें सभी रिमूव कर लेते हैं। प्री क्लीनिंग में हम क्या करेंगे, जितने भी आपके अनफिल्ड ग्रेन्स हैं और जितने भी इंप्योरिटी है वो प्री क्लीनिंग में हम रिमूव कर लेंगे। बचा हुआ, बचा हुआ, बचे हुए पार्ट में हम क्या करेंगे, डीस्टोनिंग करेंगे। डीस्टोनिंग क्या है, removal of stones, removal of stones. ये डीस्टोनर है, ठीक है, जिसका नाम है वाइब्रेटरी सेपरेटर। डी स्टोनिंग किसके द्वारा की जाती है, तो वाइब्रेटरी सेपरेटर के द्वारा की जाती है। इसमें होता क्या है, removal of stones, removal of, removal of stones, है ना। स्टोन्स को हम क्या कर देते हैं, रिमूव कर देते हैं, इसको कहेंगे डी स्टोनिंग। और ये किसके द्वारा की जाती है, वाइब्रेटरी सेपरेटर के द्वारा। तो किसमें, किसमें से स्टोन्स को रिमूव करेंगे, तो पैडी में से स्टोन को रिमूव कर देंगे, that process is called destoning, ठीक है। तो डी स्टोनिंग क्या होती है, किसके द्वारा की जाती है और, और ये किस तरह मशीन जो है वो किस तरह, मशीनरी आपको किस तरह दिखाई देगी, तो इस तरह से दिखाई देगी, ये है। इसके बाद हम करेंगे क्या, पर बॉइलिंग। पर बॉइलिंग क्या है, हाइड्रोथर्मल ट्रीटमेंट है, या पार्शली बॉइल्ड करते हैं हम किसको, पैडी को, या सोक कर लेते हैं, फिर स्टीम कर लेंगे, देन इसके बाद क्या कर लेंगे, husk को रिमूव कर लेंगे। तो पर बॉइलिंग कभी कभी पूछा जाता है, पर बॉइलिंग क्या है, एक हाइड्रोथर्मल ट्रीटमेंट है। क्या है, हाइड्रोथर्मल ट्रीटमेंट, है ना, थर्मल ट्रीटमेंट। तो ये पर बॉइलिंग हो जाएगा। और पर बॉइलिंग में तीन प्रोसेस इन्वॉल्व होती है, है ना, वो हम आपको आगे फिर कभी लेक्चर में बता देंगे कि एक्चुअली पर बॉइलिंग में क्या क्या इन्वॉल्व होता है, क्या कैसे कैसे की जाती है।
पर बॉइलिंग के बाद हम क्या करेंगे, इसमें डी हस्किंग करेंगे। क्या करेंगे? डी हस्किंग। और डी हस्किंग किसके द्वारा की जाती है? तो रबर रोल सेलर के द्वारा की जाती है। रबर रोल सेलर के द्वारा डी हस्किंग की जाती है। इसमें क्या होता है कि हम हस्क को रिमूव करते हैं किससे? पैडी से। हस्क जो ऊपर आउटर कवर पाया जाता है, इसको हम रबर रोल सेलर के द्वारा रिमूव कर देते हैं, जिसको डी हस्किंग कहा जाता है, या इसी को हम लोग हलिंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हलिंग बोलते हैं। Is that clear? इसी को बोलते हैं हलिंग या हल को रिमूव करना। ठीक, इससे क्या होता है, मिनिमम डैमेज होता है rice grain का अगर हम पर बॉइलिंग के बाद डी हस्किंग करें। अगर हम बिना पर बॉइलिंग के डी हस्किंग करते हैं तो उससे ब्रोकेज बढ़ जाता है, ग्रेन ज्यादा टूट जाते हैं, है ना। तो इससे क्या होगा, पर बॉइलिंग करने के बाद अगर हम डी हस्किंग करेंगे तो फुल लेंथ rice का परसेंटेज ज्यादा होगा। इसके बाद हम क्या करेंगे, हस्क एस्पायरेशन। नेक्स्ट प्रोसेस है हस्क एस्पायरेशन। ये किसके द्वारा की जाती है? तो एस्पायरेटर के द्वारा की जाती है। क्या की जाती है? एस्पायरेटर के द्वारा। ठीक है, अब देखिए husk एस्पायरेशन होता क्या है एक्चुअली। तो क्या दिया, separating husk from the brown rice और अनहस्क्ड पैडी, और अनहस्क्ड पैडी। इसका मतलब क्या है कि जब हम डी हस्किंग करते हैं तो डी हस्किंग के समय, डी हस्किंग करने के बाद हमें क्या मिलता है? ब्राउन rice मिलता है। तो ब्राउन rice में देखा होगा कभी-कभी हस्क भी रह जाता है, ठीक। तो उसको हम क्या करते हैं, एस्पायरेटर के द्वारा उस हस्क को रिमूव करते हैं। यही क्या कहलाएगा, हस्क एस्पायरेशन कहलाएगा। क्या कहलाएगा? हस्क एस्पायरेशन। बहुत ही सिंपल है। तो हमने हलिंग की, हलिंग करने के बाद हमें ब्राउन rice मिला। तो ब्राउन rice में कभी-कभी क्या होता है, हस्क भी शामिल होता है, तो उसको भी हम क्या कर देते हैं, हटा देते हैं। That is husk aspiration किसके द्वारा की जा, किया जाता है? तो एस्पायरेटर के द्वारा किया जाता है। Is that clear? Aspirator के द्वारा। बहुत ही सिंपल है। इस तरह के क्वेश्चन जो है वो fssai और C, fssai, CFSO and TO में पूछे जाते हैं। जो झारखंड एफएसओ वाले स्टूडेंट्स हैं, ये लेक्चर जो है वो उन लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। आईबीपीएस एफओ, एफओ के लिए या अदर एग्रीकल्चर एग्जाम्स के लिए आ, सिर्फ इतना ही इंपॉर्टेंट है कि हलिंग क्या होती है, फुल लेंथ rice का मतलब क्या है, ठीक है, पर बॉइलिंग क्या है, पर बॉइलिंग क्या है, कितने मेथड से की जाती है, ये नहीं, सिर्फ पर बॉइलिंग इंपॉर्टेंट है कि पर बॉइलिंग क्या है। एक हाइड्रोथर्मल ट्रीटमेंट है जो पैडी को दिया जाता है, किसके लिए, न्यूट्रिशन वैल्यू बढ़ाने के लिए और ब्रोकेज को कम करने के लिए। बस दो ही पर्पज हैं पर बॉइलिंग के। क्लियर? हाँ जी के भाई, पर बॉइलिंग इसलिए करते हैं कि जब हम डी हस्किंग करेंगे तो rice जो है वो ब्रेक नहीं होगा ज्यादा पार्ट्स में, फुल लेंथ rice मिलेगा हमें, टूटेगा नहीं वो, तो मार्केट वैल्यू उसकी ज्यादा होगी, है ना, प्राइस ज्यादा मिलेगी हमें। क्लियर? तो ये हस्क सेपरेशन हो गया। इसके बाद अगली प्रोसेस जो है वो पैडी सेपरेशन है। क्या है? पैडी सेपरेशन। ये किसके द्वारा किया जाता है? तो स्पेसिफिक ग्रेविटी सेपरेटर के द्वारा, स्पेसिफिक ग्रेविटी सेपरेटर के द्वारा ये किया जाता है। ठीक, तो इसमें क्या होता है, separating the unhusked paddy from the brown rice. तो देखा होगा ब्राउन rice में जब हम डी हस्किंग करते हैं तो डी हस्किंग के समय हमने बोला कि डी हस्किंग करते समय तो उसमें कभी-कभी क्या होता है, जब ब्राउन rice हमें मिलता है उसमें हस्क रह जाता है, तो उसे हस्क एस्पायरेशन कहते हैं। इसके बाद कभी-कभी उसमें अनहस्क्ड पैडी भी रह जाता है, मतलब कि जिसमें हस्क लगा होता है वो भी रह जाता है, ठीक है। जैसे आपने दीपावली पे अब कुछ खाओगे, इसका rice का प्रोडक्ट खाओगे, हमारे यहाँ उसको खीलें बोलते हैं ना, उसमें देखा होगा पैडी के रह जाते हैं, ग्रेन रह जाते हैं, तो उसको हम रिमूव कर देते हैं। बहुत ही सिंपल है। तो इसको, इसको क्या कहेंगे, पैडी सेपरेशन कहेंगे। किसके द्वारा, स्पेसिफिक, स्पेसिफिक ग्रेविटी सेपरेटर, ये आपको दिख रहा होगा स्पेसिफिक ग्रेविटी सेपरेटर, ओके, इसके द्वारा करेंगे। इसके बाद आ जाता है आपका, इसके बाद आ जाता है वाइटनिंग। वाइटनिंग अगर आप हस्किंग करोगे, डी सॉरी हस, डी हस्किंग करोगे, तो डी हस्किंग करने के बाद हमें क्या मिलता है, ब्राउन rice मिलता है, ठीक। फिर इसके बाद हम ब्राउन rice में क्या करते हैं, वाइटनिंग करते हैं या पॉलिशिंग करते हैं, ठीक है। वाइटनिंग से क्या होगा, जो ग्रेन के ऊपर एल्यूरॉन लेयर पाई जा रही है, जो येलो कलर की है, येलो कलर की है, वो क्या है, रिमूव हो जाती है, या ब्राउन कलर की जो दिख रही है वो रिमूव हो जाती है। इसको ही हम लोग क्या बोलते हैं, वाइटनिंग। ये किसके द्वारा किया जाता है, तो दैट इज कोन पॉलिशर। किसके द्वारा, कोन पॉलिशर। ये आपको दिख रहा होगा बगल में कोन पॉलिशर। इसके द्वारा क्या है, रिमूवल, रिमूविंग ऑल और parts of brown layer and germ from the brown rice using cone polisher. Cone polisher के यूज से या कोन पॉलिशर के द्वारा हम जितने भी पार्ट्स है ग्रेन का, जैसे जिसमें एल्यूरॉन लेयर भी इंक्लूड है, और इसके अलावा, इसके अलावा जर्म भी हम रिमूव कर देते हैं। इसको ही हम लोग क्या बोलेंगे, जर्म मतलब एम्ब्रियो, एम्ब्रियो को भी हटा देते हैं। ये क्या कहलाता है आपका, व्हाइटनिंग कहलाता है। अगर इसमें व्हाइटनिंग और पॉलिशिंग में आपसे डिफरेंस पूछा जाए तो पॉलिशिंग में सिर्फ और सिर्फ एल्यूरॉन लेयर रिमूव करते हैं, सिर्फ और सिर्फ क्या, क्या रिमूव करते हैं, एल्यूरॉन लेयर, ठीक है। एल्यूरॉन लेयर जो है रिमूव कर देते हैं, तो ये क्या कहलाता है, पॉलिशिंग। तो इस पॉलिशिंग से क्या होगा, पॉलिशिंग करने के बाद जो अपीयरेंस है, जो ग्रेन है, वो अच्छा चमकदार दिखाई देगा, जिसकी वजह से मार्केट प्राइस इसकी ज्यादा होगी, ठीक है। पॉलिशिंग में भी कौन पॉलिशर का यूज किया जाता है। डिफरेंस बस दोनों में इतना है कि उसमें सभी पार्ट्स को रिमूव कर देंगे इंक्लूडिंग जर्म। पॉलिशिंग में सिर्फ हम एल्यूरॉन लेयर को रिमूव करते हैं, जिसमें लगभग 15 टू 25% ऑयल पाया जाता है। आईबीपीएस एफओ वाले के लिए भी ये भी इंपॉर्टेंट है कि एल्यूरॉन लेयर में या ब्रान में कितना परसेंट ऑयल पाया जाता है। इसके बाद हम बात करेंगे ग्रेडिंग की। तो ग्रेडिंग किसके द्वारा की जाती है, वाइब्रेटरी सीव ग्रेडर के द्वारा। वाइब्रेटरी सीव ग्रेडर के द्वारा ग्रेडिंग की जाती है। इसमें क्या करते हैं, separating small large brokens from the head rice. Head rice का मतलब full length rice, head rice का मतलब है फुल लेंथ rice, ठीक है, full length rice, full length rice, ठीक है। हेड rice में से लार्ज ब्रोकन्स या स्मॉल ब्रोकन्स को क्या करना है, रिमूव करना ही क्या कहलाता है, क्या कहलाता है, ग्रेडिंग कहलाता है। बात समझ में आ रही है? जैसे हम लोग फ्रूट्स को अलग-अलग साइज के हिसाब से बांट लेते हैं कि इधर साइड हम बड़े-बड़े निकाल लेते हैं, उससे फिर छोटे निकाल लेते हैं, फिर छोटे निकाल लेते हैं, या जो डैमेज फ्रूट है उनको अलग कर देते हैं, तो दैट इज ग्रेडिंग, ठीक है। हाँ, तो ग्रेडिंग हो गया। इसके बाद हम क्या करेंगे, कलर सॉर्टिंग करेंगे। तो इसमें चलो डेफिनेशन गलत हो गई है, कोई बात नहीं।
कलर सॉर्टिंग में क्या है, कलर के अनुसार व्हाइट rice अलग कर लेंगे, ब्राउन rice अलग कर लेंगे, है ना। या व्हाइट rice में जो कुछ ब्राउन rice मिले हैं तो उसको आ, किसके द्वारा, कलर सॉर्टर के द्वारा। ये आपको दिख रहा होगा कलर सॉर्टर स्कैनिंग मशीन। ये क्या है, इसके माध्यम से हम कलर के हिसाब से ग्रेन को अलग कर लेते हैं। यही कहलाता है आपका कलर सॉर्टिंग। क्या कहलाता है, कलर सॉर्टिंग कहलाता है। Is that clear? तो ये याद कर लेंगे आप लोग, ये बहुत ही सिंपल है। इसके बाद क्या किया जाता है, इसके बाद बैगिंग, है ना। अब कलर भाई शॉर्ट हो गए सारे, ब्राउन rice अलग हो गया, व्हाइट rice अलग हो गया। तो इसके बाद हम क्या करेंगे, बैगिंग कर लेंगे, यानी कि milled rice को जिसमें हमने मिलिंग की है, जिसमें प्रोसेसिंग की है, जो हमें मिला है लास्ट में, उससे हम क्या कर लेंगे, बैग में भर के डिस्पैच कर देंगे, है ना, ट्रांसपोर्ट कर देंगे। ये सिंपल क्या कहलाएगा, rice प्रोसेसिंग या मिलिंग। तो सिंपल आपको प्रोसेस याद रखनी है, प्री क्लीनिंग, डी स्टोनिंग, ठीक है, पर बॉइलिंग, डी हस्किंग, ठीक, डी हस्किंग के बाद पैडी सेपरेशन हम लोग करते हैं, ठीक है, ग्रेडिंग करते हैं, फिर बैगिंग कर लेते हैं, whitening, polishing, grading, then bagging. तो ये कुछ प्रोसेस आपको याद रखनी है, एकदम कट टू क्लियर हो गया होगा आपको कि मिलिंग का मतलब क्या है। मिलिंग का मतलब है कि उसे कंजप्शन योग्य बनाना, कंजप्शन योग्य बनाना मतलब कि आप पैडी ऐसे डायरेक्ट फीड थोड़ी कर सकते हो, आप लोग नहीं कर सकते हो, तो उसे क्या है, खाने योग्य बनाना, ठीक है। तो ये सिंपल था आपका। मिलिंग क्या होता है या rice प्रोसेसिंग का मतलब क्या है, ठीक। अगर आपको फुल लेंथ क्लास चाहिए तो आप पेड क्लासेस में आ सकते हैं, या आप fssai, CFSO या टीओ की तैयारी कर रहे हैं या झारखंड एफएसओ की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे पेड बैचेस में आ सकते हैं, वहां पर आपको फुल लेंथ क्लास मिलेगी, ठीक है, हम भी पढ़ाएंगे इसमें, ठीक। अब वो कैसे मिलेगी हम आपको बताते हैं। ये ये क्लास सिर्फ उन लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है जो लोग CFSO यानी सेंट्रल फूड सेफ्टी ऑफिसर या स्टेट एफएसओ की तैयारी कर रहे हैं। ये क्लास सिर्फ उन लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। बाकी एग्रीकल्चर वाले स्टूडेंट्स के लिए सिर्फ इतना ही इंपॉर्टेंट है, पर बॉइलिंग क्या है, मिलिंग क्या है, ठीक है, क्या है, सिर्फ इतना क्या है, ठीक है। इसके बाद पॉलिशिंग का मतलब क्या होता है, ठीक है, सिर्फ इतना ही इंपॉर्टेंट है, बाकी इंपॉर्टेंट नहीं है। बाकी मशीनरी आपके में नहीं पूछी जाती है, मशीनरी के बारे में या किसके द्वारा किया जाता है ये सिर्फ एफएसओ में पूछा जाता है या CFSO में या स्टेट एफएसओ में पूछा जाता है, ठीक है। तो अगर आप पेड बैच लेना चाहते हैं तो वो आप कैसे ले सकते हैं मैं आपको बताता हूँ। सिंपली क्या करना है, adda247 के एप्लीकेशन पे जाना है, गूगल पे सर्च करना है adda247। जैसे ही सर्च करोगे उसके बाद फर्स्ट वेबसाइट आपको दिखेगी adda247 India largest learning platform, इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद हम ऑल कोर्सेस में जाएंगे, ऑल कोर्सेस में गए, इसके बाद गवर्नमेंट जॉब्स एग्जाम्स क्लिक करेंगे, इसके बाद इसमें एग्रीकल्चर में जाएंगे, एग्रीकल्चर सेक्शन में जाएंगे, तो यहाँ पर लिखा होगा FSSAI, है ना, FSSAI दिख रहा होगा आपको। तो FSSAI का जो बैच है ये 17 अक्टूबर से स्टार्ट हुआ है। इसकी टाइमिंग जो है 4 बजे से शाम 8 बजे तक है। कंप्लीट फाउंडेशन बैच है, इसमें सारी फैकल्टी आपको पढ़ाने वाली है, Sandeep sir, Hina ma'am, Akash sir, Pratibha ma'am, है ना, सुधांशु सर और मैं, है ना। तो ये, ये लोग पढ़ाने वाले हैं। इसकी टाइमिंग चार बजे से शाम आठ बजे तक है। तो इसमें सिंपली इसमें एनरोल करने के लिए सिंपली बैच पे क्लिक करना है, बाई नाउ पे जाना है और डिस्काउंट कोड लगाना है आपको Y eight two six A. Y eight two six A लगाओगे तो मैक्सिमम डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। तो ये तीन हज़ार पाँच सौ चौंसठ में ये बैच आपको मिल जाएगा। बात समझ में आ रही है? तो अगर आप तैयारी कर रहे हैं या करना चाहते हैं और पेड पेड बैच लेना चाहते हैं तो आप लोग ले सकते हैं। किस तरह लेना है ये हमने आपको समझा दिया है। और डिस्काउंट कोड याद रखना है, अगर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट चाहिए तो ये कोड याद रखना है वाई एट टू सिक्स ए, ठीक है। वाई आठ सौ छब्बीस से डिस्काउंट कोड लगाएंगे तो मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। तो ये बैच सिर्फ और सिर्फ आपको इतने में मिल जाएगा, ठीक है। कैसे लेना है ये हमने आपको समझा दिया है। चलिए बाकी मिलते हैं, एक और हम सेशन लेके आएंगे कि पर बॉइलिंग एक्चुअली क्या है, कौन कौन से इसमें प्रोसेस इन्वॉल्व होती है और कैसे पर बॉइलिंग की जाती है। ओके, थैंक यू, मिलते हैं फिर। चलिए।